हेलो दोस्तों, welcome to MathisEasy. आज की वीडियो में हम सीखेंगे प्रतिशत निकालना। तो मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बताने वाला हूं, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना। अगर ये वीडियो आप एंड तक देखते हैं तो आपको बहुत ही लाभदायक होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सीखेंगे एक सौ निन्यानवे का दस प्रतिशत क्या होगा। तो सबसे पहले मैं बताऊंगा कि प्रतिशत क्या होता है। प्रतिशत का मतलब होता है कि सौवां भाग, ठीक है, यानी कोई संख्या है उसका कुछ प्रतिशत निकालना है तो उससे सौ से भाग कर दीजिए, ठीक है। अब जैसे यहाँ लिखा हुआ है दस प्रतिशत, तो दस प्रतिशत को हम दस बटे सौ लिख देंगे। अब क्या होगा, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, यानी एक बटे दस। अब क्या करेंगे, एक सौ निन्यानवे है का, का का मतलब होता है गुणा, दस प्रतिशत का मतलब एक बटे दस, तो एक बटे यहाँ पे दस लिख लेंगे हम। अब इससे दस से भाग कर देंगे एक सौ निन्यानवे में, तो क्या आएगा, उन्नीस दशमलव नौ, एक अंक पे दशमलव लग जाएगा, ठीक है। यही हमारा इसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर इस तरीके से आप कहीं दुकान में जाते हैं, मार्केट में जाते हैं, कोई ऑफर लगा है कि एक सौ निन्यानवे के सामान है, कोई वस्तु है, दस परसेंट का छूट है, तो आप इस तरीके से आप निकाल सकते हैं कितने का वो छूट दे रहा है, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। अगर चार सौ निन्यानवे है, इसका हमें बीस परसेंट निकालना है। बीस परसेंट क्या होगा, कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जानेंगे बीस परसेंट का मतलब होगा बीस बटे सौ, जहां भी प्रतिशत लगता है उसे सौ से भाग करना होता है, ठीक है। अब देखिए इसके बराबर हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट गया, दो से दो पच्चे दस। बीस परसेंट का मतलब होता है एक बटे पाँच, ठीक है। और दस प्रतिशत का मतलब होता है एक बटे दस। अगर ये चीज़ आप याद रखते हैं तो ये इतनी कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ेगी, डायरेक्ट आप एक बटे दस से एक सौ निन्यानवे में गुणा कर दीजिए, और बीस परसेंट है तो एक बटे पाँच, ठीक है। तो बीस परसेंट के लिए चार सौ निन्यानवे गुणे एक बटे पाँच करिए बराबर, अब इसमें पाँच से भाग करिए, ठीक है। तो पाँच से भाग करेंगे तो आप यहाँ भाग दे करके देख सकते हैं, पाँच से भाग करना है चार सौ निन्यानवे, तो पाँच नवा नौ बार भाग जाएगी, पाँच नवा पैंतालीस, कितना बचेगा हासिल, शेष क्या बचेगा, यहाँ नौ में से पाँच गया चार, ये फिर पाँच नवा पैंतालीस, फिर चार शेष बचेगा तो भाग नहीं जाएगी, यहाँ पे दशमलव लगाएंगे, फिर यहाँ पे एक जीरो, फिर पाँच बट्टे चालीस। ठीक है, तो इस तरीके से जो इसका आंसर आएगा चार सौ निन्यानवे का बीस परसेंट, ये हो जाएगा नाइन्टी नाइन पॉइंट एट। ठीक है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब आइए, अगर कोई वस्तु नौ सौ निन्यानवे रुपये का है, उस पर पच्चीस प्रतिशत लाभ मिल रहा है, ठीक है, तो उसको कैसे निकालेंगे, उसका पच्चीस प्रतिशत कैसे निकालेंगे। तो नौ सौ निन्यानवे है तो नौ सौ निन्यानवे लिखेंगे गुणे पच्चीस प्रतिशत को हम लिख सकते हैं एक बटे चार। कैसे लिख सकते हैं, देखिए पच्चीस प्रतिशत है तो पच्चीस प्रतिशत को हम पच्चीस बटे सौ लिख सकते हैं। और पच्चीस से भाग कर दीजिए, पच्चीस चौक को सौ, इस तरीके से पच्चीस प्रतिशत को हम एक बटे चार लिख सकते हैं। ठीक है, अब हमें अगर कहीं भी पूछेगा कि पच्चीस प्रतिशत निकालिए किसी चीज, किसी संख्या का, तो सीधे आप एक बटे चार से गुणा कर दीजिए उसमें। ठीक है, तो एक बटे चार से हम गुणा करेंगे यहाँ पे। अब देखिए, अब एक बटे चार, तो चार से हम देखिए चार नीचे हर में है तो हर से हम ऊपर जो न्यूमरेटर होता है, अंश होता है, उसमें भाग देते हैं, तो चार से अब भाग करेंगे इसमें। ठीक है, तो चार से भाग करेंगे तो यहाँ पे हम भाग कर लेते हैं, चार से नौ सौ निन्यानवे भाग करेंगे तो चार दूना आठ, दो बार ले जाएंगे, अब बचा एक, फिर भाग नहीं जाएगी तो एक नौ उतार लेंगे। अब क्या होगा, चार चौक को सोलह, चार बार भाग गई, अब नौ में से छः गया तीन, फिर भाग नहीं गई तो नौ उतार लेंगे। अब फिर, फिर चार नवा छत्तीस, अब बचा तीन, अब भाग नहीं जाएगी तो दशमलव लगा लिए एक जीरो, फिर चार सत्ते अट्ठाईस, ठीक है, तो यहाँ पे तीस बटे अट्ठाईस कर लिया। अब यहाँ बचा दो, फिर यहाँ पे एक जीरो बढ़ा लेंगे, भाग नहीं जाएगी, अब चार पच्चे बीस, तो यहाँ पे आ जाएगा नौ सौ निन्यानवे का पच्चीस प्रतिशत दो सौ उनचास दशमलव सात पाँच, ये हमारा आंसर हो जाएगा इसका। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों एक और क्वेश्चन देखते हैं। अगर उन्नीस सौ निन्यानवे है, इसका हमें पचास प्रतिशत निकालना है। ठीक है, तो सबसे पहले पचास प्रतिशत को हम क्या लिख सकते हैं, तो अगर पचास प्रतिशत लिखा हुआ है तो इसको हम लिख सकते हैं एक बटे दो। कैसे लिख सकते हैं? पचास में सौ से भाग कर दीजिए, पचास लिखा, सौ से भाग करा तो हो गया पचास दूना सौ, एक बटे दो आ गया। ठीक है, अब क्या करना है, हमें उन्नीस सौ निन्यानवे का पचास प्रतिशत निकालना है। तो यहाँ पे लिखेंगे उन्नीस सौ निन्यानवे गुणे पचास प्रतिशत के जगह पे लिखेंगे एक बटे दो। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे। एक बटे दो का मतलब दो से हमें भाग करनी है। ठीक है, तो आइए भाग कर लेते हैं। यहाँ पे दो से भाग करेंगे उन्नीस सौ निन्यानवे में। ठीक है, तो भाग कितनी बार जाएगी, दो नवा अट्ठारह, नौ में से एक आठ जाएगा एक, भाग नहीं जाएगी, नौ उतार लेंगे, फिर दो नवा अट्ठारह, एक बचेगा, फिर नौ उतारेंगे, फिर दो नवा अट्ठारह, अब यहाँ पे एक बचेगा। अब भाग नहीं जाएगी तो दशमलव लगाएंगे, एक जीरो लगाएंगे यहाँ पे। अब अब दस हो गया तो कितनी बार जाएगी भाग, दो पच्चे दस। ठीक है, तो इस तरीके से जो उन्नीस सौ निन्यानवे है इसका पचास प्रतिशत हो जाएगा नौ सौ निन्यानवे दशमलव पाँच और यही इसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों कैसी रही वीडियो? अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.